हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sanjay technical at the rate twenty one में। आज की इस वीडियो में हम स्लिप गेज से संबंधित जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं और उससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट हैं उन सभी पॉइंट्स को आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी और बहुत सारी नई जानकारियाँ आज आपको प्राप्त होंगी। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन ना छूटे और बहुत सारी जानकारी आज आप हासिल कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बाकी आगे भी, ताकि आपको आगे भी हमारे चैनल पर इसी प्रकार की वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि स्लिप गेज का कार्य क्या है यह और यह हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी है। तो जैसे कि आपको यहाँ पे डेफिनेशन से पता चल रहा है कि स्लिप गेज का प्रयोग अन्य सूक्ष्ममापी यंत्रों, ठीक है, औजारों की शुद्धता को चेक करने के लिए किया जाता है। यानी कि स्लिप गेज होता है, इसका प्रयोग हम दूसरे प्रकार के जो सूक्ष्ममापी यंत्र होते हैं, ठीक है, उन उनकी एक्यूरेसी को जांचने के लिए करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल एग्जाम्पल के लिए है माइक्रोमीटर और कैलिपर। यानी कि माइक्रोमीटर और कैलिपर के की सूक्ष्मता जो है स्लिप गेज के द्वारा चेक की जाती है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि स्लिप गेज के द्वारा जो है माइक्रोमीटर और स्लिप गेज की कैलिपर की शुद्धता किसके द्वारा चेक की जाती है, तो याद रखना है। एक बार पुनः आपको क्वेश्चन बता देते हैं कि क्वेश्चन ये था कि माइक्रोमीटर और कैलिपर की शुद्धता को किसके द्वारा चेक किया जाता है, तो वहाँ पर ऑप्शन आपका सही होगा स्लिप गेज, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब स्लिप गेज के जो है अन्य जो है स्लिप गेज के इसके प्रकार तो बहुत कम, लेकिन इसके ग्रेड से संबंधित क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मुख्यतः जो स्लिप गेज होते हैं वो आपके चार ग्रेड में पाए जाते हैं, ठीक है। कौन कौन से, चलिए देख लेते हैं। सबसे हमारा पहला जो है वह है कैलिब्रेशन गेज, ठीक है। नेक्स्ट है रेफरेंस, उसके बाद होता है टूल रूम और उसके बाद होता है वर्कशॉप, ठीक है। तो सबसे जो अधिकतर जो हमारा यूज़ होता है वो वर्कशॉप में वाला यूज़ होता है, वर्कशॉप कार्यों के लिए। जैसे वर्कशॉप में जनरली हम इसकी workshop slip workshop slip gauge की प्रयोग स्लिप गेज का प्रयोग करते हैं और इसकी जो एक्यूरेसी होती है यह zero point zero one millimetre होती है। यानी कि जितनी माइक्रोमीटर की एक्यूरेसी होती है उतनी ही हमारी वर्कशॉप जो होता है गेज की एक्यूरेसी होती है, ठीक है। और होता है उसके बाद टूल रूम होता है, ठीक है। और इसकी यह जो है यह ग्रेड वन होता है और यह वर्कशॉप वाला जो होता है ग्रेड टू होता है। ये इसकी ग्रेड से संबंधित पूछे जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। कैलिपर कैलिब्रेशन वाला जो स्लिप गेज होता है उस वह कौन उसका कौन सा ग्रेड होता है, तो इसका ग्रेड होता है जीरो ग्रेड, ठीक है। जो रेफरेंस या इंस्पेक्शन गेज इस, इसे भी कहते हैं, इंस्पेक्शन इंस्पेक्शन गेज, ठीक है। इंस्पेक्शन गेज को हम रेफरेंस गेज भी कहते हैं। इसकी जो यह जो है जीरो जीरो ग्रेड में पाया जाता है और जो कैलिब्रेशन गेज होता है यह zero grade, calibration zero grade, inspection या रेफरेंस जीरो जीरो ग्रेड, ठीक है। और पूछा है आपका टूल रूम ग्रेड वन और workshop grade, tool room grade one, workshop grade two, ठीक है। अब इसकी बात कर लेते हैं इसकी बनावट की, किस प्रकार के स्लिप गेज होते हैं। तो यह आकार में आयताकार होता है, ठीक है। और यह मटेरियल की इसकी जो यह जो होता है आपका स्लिप गेज, यह हाई क्वालिटी स्टील या टंगस्टन के बनाए जाते हैं, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है स्लिप गेज को कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है, यानी टेट्राक्लोराइड से धोया जाता है, ठीक है। और स्लिप गेज को धोने के बाद इसे टिश्यू पेपर, ठीक है, या लीलन के से साफ किया जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो उसके बाद देख लेते हैं स्लिप गेज के छोटे ब्लॉक का साइज 0.5 मिलीमीटर यानी कि आधा मिलीमीटर होता है और बड़े ब्लॉक का जो साइज होता है वह 50 मिलीमीटर होता है। ये पॉइंट दोनों आपको याद रखने हैं, ठीक है। और जो है स्लिप गेज का प्रयोग हम कहाँ पे करते हैं, तो पहले जैसे कि आपको बता चुके हैं कि स्लिप गेज का प्रयोग तो हम करते हैं सूक्ष्ममापी यंत्रों को चेक करने के लिए। इसके अलावा स्लिप गेज का प्रयोग हम साइन बार के साथ में भी करते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है कि साइन बार के साथ में हम किसका यूज़ करते हैं, स्लिप गेज का यूज़ करते हैं, ठीक है। साइन बार से संबंधित कुछ क्वेश्चन एग्जाम से में पूछे जाते हैं, ठीक है। सबसे पूछे पहले पूछा जाता है कि साइन बार किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो ये आपको याद रखना है कि साइन बार जो होता है ट्रिग्नोमेट्री साइन थीटा के आधार पर कार्य करता है, ठीक है। जहाँ पे लंब जो होता है आपका स्लिप गेज होता है और कर्ण जो होता है आपका साइन बार होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। स्लिप गेज के अन्य नाम ग्लेज गेज ब्लॉक, ठीक है, भी होता है, आपको याद रखना है। और यहाँ पे क्या नाम है कि स्लिप सॉरी साइन बार से दूसरे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दूसरे टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है कि साइन बार का साइज कैसे लिया जाता है। तो दो ये जो रोलर आपको दिखाई दे रहे हैं, इन दो रोलरों के सेंटर से, एक सेंटर से दूसरे सेंटर के, एक रोलर के सेंटर से दूसरे रोलर के सेंटर के बीच की दूरी हमारी साइन बार हो की लंबाई होती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं और उम्मीद है आगे भी बहुत सारे एग्जाम में पुनः रिपीट होंगे। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे और भी इसी प्रकार की आपकी वीडियो मिलती रहे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।